एक आदिवासी लड़की नारू अपने कबीले के साथ जंगल में रहती है। उसके पास एक पालतू कुत्ता है, जो हमेशा उसी के साथ रहता है। वो सुबह उठकर जड़ी बूटी इकट्ठा करती है, पर उसका मन शिकार करने में रहता है। तो वो सबसे छुपकर अपनी कुल्हाड़ी से वार करना सीखती है, जिसमें वो बहुत कुशल हो जाती है। तभी उसको एक हिरण दिखाई देता है। वो अपने कुत्ते के साथ जैसे ही उसका शिकार करने जाती है, तभी आसमान में एक तेज आवाज़ होती है। उस आवाज़ से हिरन भागने लगता है। नारू उसका पीछा करती है, लेकिन तभी उसके कुत्ते की पूंछ एक लोहे के ट्रैप में फंस जाती है। वो उसको छुड़ाती है और उस पर जड़ी बूटी का लेप लगाती है। फिर उसको आसमान में बहुत तेज आवाज़ के साथ बिजली कड़कती हुई दिखाई देती है, जैसे बवंडर आ रहा हो। फिर वो अपने भाई के साथ एक बाज का शिकार कर रही होती है। उसका भाई उसे बताता है, हमारे पिता ने मुझे तो शिकारी बनाया है और तुम छोटी थी तो माँ ने तुमको अपने जैसा हीलर बनाया है और सारी जड़ी बूटियों का ज्ञान तुम्हें दिया है। इनके कबीले में एक रिवाज था, जो भी शिकारी बनना चाहता था उसको एक बहुत बड़ा शिकार करके लाना पड़ता था, जिसको वो खत्तमिया बोलते थे। तभी नारू अपने भाई को बताती है, आज सुबह जब वो शिकार का अभ्यास कर रही थी तभी आसमान में उसको थंडरबर्ड का इशारा मिला कि वो भी अब खत्तमिया के लिए तैयार है। तभी उसका भाई उस बाज को तीर से मार गिराता है, जिस पर नारू बहुत देर से निशाना लगा रही थी और उससे बोलता है, अगर तुम तैयार हो तो उसका शिकार करो जो तुम्हारा शिकार कर रहा है। तभी एक एलियन शिप से एक एलियन उतरता है और वो अपने आप को अदृश्य कर लेता है। ये प्रीडेटर है, जिस पर पहले से ही बहुत मूवी बन चुकी हैं। अब नारू अपनी माँ के पास आती है। उसकी माँ उससे कहती है कि तुम सभी चीजों में इतनी अच्छी हो और मेरे जैसी हीलर भी हो, तो तुम शिकारी क्यों बनना चाहती हो? नारू कहती है, क्योंकि आप सब समझते हैं कि मैं शिकार नहीं कर सकती। तभी उसका भाई शिकार लेकर घर आता है। उसकी माँ नारू से एक जड़ी बूटी लाने के लिए बोलती है। वो उसे लेने चली जाती है। वो जड़ी बूटी लेकर वापस ही आ रही होती है, तभी उसे पता चलता है कि उसके कबीले के एक सदस्य को शेर उठाकर ले गया है। अब सारे शिकारी उसको बचाने के लिए निकलते हैं। नारू भी वहाँ आकर साथ चलने के लिए बोलती है, लेकिन सब लोग मना कर देते हैं। पर उसका भाई बोलता है कि वो चल सकती है क्योंकि एक बहुत अच्छी खोजी है और साथ में ये हीलर भी है, ये हमारे घायल सदस्य के घाव को ठीक कर सकती है। फिर उसका भाई उसके पास आकर बोलता है कि तुमको अब हर हालत में शेर का पता लगाना होगा। अब नारू कुछ ही देर में घायल सदस्य को खोज लेती है। वो उसके लेप लगाती है। सब यही सोचते हैं कि ये शेर ने किया है, लेकिन नारू बताती है ये शेर का काम नहीं है क्योंकि ये ज़िंदा बचा हुआ है और शेर अपने शिकार को कभी ऐसा नहीं छोड़ता। फिर ताबे उसको घायल सदस्य के साथ वापस कबीले में जाने को कहता है। वो वापस जाने लगती है, पर तभी उसको रास्ते में एक सांप दिखाई देता है, पर उसके शरीर पर चमड़ी नहीं थी। साथ ही सामने वाले पेड़ पर बहुत सारा खून लगा मिलता है और एक बड़े से पंजे का निशान मिलता है। वो समझ जाती है ये कोई शेर का काम नहीं है। वो वापस अपने भाई के पास जाती है जिससे उसको चौकन्ना कर सके।
वो ताबे को उस निशान के बारे में बताती है। ताबे कहता है कि वो भालू के होंगे, लेकिन नारू कहती है कि वो निशान बहुत बड़े थे। भालू के निशान कभी इतने बड़े नहीं होते, लेकिन ताबे उसकी बात को कुछ ज़्यादा तजव्वो नहीं देता। अब वो तीनों शेर को पकड़ने के लिए एक जाल बिछाते हैं। ताबे चारों तरफ़ जानवर का खून डालता है। नारू और पाके पेड़ पर चढ़कर निगरानी करते हैं। पाके नारू को शेर की ताकत और उसके शिकार करने के तरीके बताकर डराना चाह रहा था। तभी शेर पाके पर ही हमला करके उसे मार डालता है और पेड़ पर चढ़कर नारू पर भी हमला करने वाला होता है। तभी नारू को जंगल में एक रोशनी दिखाई देती है। उससे उसका ध्यान हट जाता है और उसका पैर फिसलने की वजह से उसका सर नीचे पत्थर पर लगता है, जिससे वो बेहोश हो जाती है। अब नारू की आँखें उसकी झोपड़ी में खुलती हैं। उसकी माँ बताती है कि ताबे तुम्हें यहाँ लाया है। नारू शेर के बारे में पूछती है। वो बताती है कि ताबे उसके पीछे फिर से गया है। तभी नारू कहती है कि उन जंगलों में शेर से भी ज़्यादा कुछ खतरनाक है। ताबे को मेरी ज़रूरत है। उसकी माँ कहती है, अगर उसको तुम्हारी ज़रूरत होती तो तुमको यहाँ छोड़कर नहीं जाता। तभी उसका भाई शेर का शिकार करके उसको अपने कंधे पर डालकर अपने कबीले ले आता है। कबीले का सरदार उसको महान योद्धा और नया सरदार घोषित कर देता है। अब सब लोग खुशी मनाते हैं। फिर ताबे नारू के पास आता है। नारू उसको बोलती है, तुमको पता है जंगल में अभी भी कुछ भयानक है। मैंने सांप की खाल उतरी देखी, बड़े से पंजे का निशान देखा और पेड़ से गिरने से पहले एक लाइट देखी। अब हमें उसको ढूंढकर खत्म करना होगा। ताबे मना करता है। नारू कहती है, ठीक है, मैं अकेले ही कर लूँगी। ताबे कहता है, ये तुमसे नहीं हो पाएगा, क्योंकि आज मुझको तुम्हें वापस लाना पड़ा। अगर मैं नहीं होता तो तुम आज ज़िंदा भी वापस नहीं आ पाती, और कहकर चला जाता है। अब अगली सुबह नारू बिना किसी को बताए अपना सामान बांधकर अपने कुत्ते के साथ उस जानवर को ढूँढने निकल पड़ती है। फिर वो जंगल के उस हिस्से में पहुँचती है जहाँ रात को उसको रोशनी चमकी थी। वो वहाँ चमकीले हरे रंग का कुछ पेड़ पर लगा देखती है और उसी के पास वो ही पैर के निशान देखती है जो उसने रात देखे थे। फिर वो उस निशान को एक टहनी से नापती है। दूसरी तरफ़ खुले मैदान में एक भेड़िया उस एलियन के अदृश्य रूप को देख लेता है। वो उसके पैर पर वार करता है, लेकिन एलियन उसको मार देता है। नारू जंगल में खरगोश को पकड़ने के लिए अपनी कुल्हाड़ी को बांधने के लिए एक रस्सी बनाती है और अब वो उसके साथ अभ्यास करती है। रस्सी की वजह से वो अब और तेज़ी के साथ हमला कर पाती है। फिर वो शिकार करती है और अपने कुत्ते के साथ उसको खाती है। अगली सुबह वो फिर से अपना सफ़र शुरू करती है। वो जंगल से निकलकर खुले मैदान में पहुँचती है और देखती है कि किसी ने वहाँ के सारे जंगली भैंसों को मारकर उनकी खाल उतार ली है। नारू को वहाँ एक सिगार भी मिलती है। अब वो जंगल के अंदर वाले हिस्से में पहुँचती है। वहाँ उसको पेड़ पर पंजों के निशान दिखाई देते हैं। वो जैसे ही उस निशान के पास जाती है, वो एक दलदल में फंस जाती है और उसमें डूबने लगती है। तभी वो अपनी कुल्हाड़ी निकालती है। वो उसके सहारे वहाँ से बाहर निकलती है। दूसरी तरफ़ एलियन भी भैंसों के मैदान में पहुँचता है और वहाँ सिगार पड़ी देखता है। इससे पता चलता है ये काम एलियन का नहीं था। नारू अब पास की नदी में नहाकर अपने ऊपर लगी कीचड़ को साफ़ करती है।
तभी उसको एक भालू अपना शिकार खाते मिलता है। नारू उसको मारने के लिए जैसे ही तीर चलाने वाली होती है, उसका धनुष टूट जाता है और उसकी आवाज़ सुनकर भालू उनके पीछे आता है। लेकिन नारू का कुत्ता भालू को अपने पीछे ले जाता है। फिर नारू अपने कुत्ते को बचाने के लिए भालू के सामने आ जाती है और अब वो खुद उससे बचने के लिए पानी में कूद जाती है और ऊद बिलाव के घोंसले में घुसकर अपने आप को बचाने की कोशिश करती है। अब भालू उस घोंसले को तोड़ने लगता है, तभी वहाँ एलियन आ जाता है और भालू और उसकी लड़ाई होती है। फिर वो भालू को मारकर अपने ऊपर उठा लेता है, जिससे भालू का सारा खून उसके ऊपर गिरने लगता है। अब एलियन दिखाई देने लगता है। ये देखकर नारू बहुत डर जाती है और वो उस बहती हुई नदी में तैरती हुई बहुत आगे निकलती है। तभी जंगल में उसके कबीले के लोग उसको ढूंढते हुए वहाँ आ जाते हैं और उसको वापस चलने के लिए कहते हैं। नारू बताती है कि उसने वो दानव देखा, उसने भालू को अपने हाथों से ही मार डाला, पर वो उसकी बातों को सच नहीं मानते और नारू को ज़बरदस्ती साथ ले जाने की कोशिश करते हैं। फिर नारू की उनसे लड़ाई होती है, पर वो नारू को बंदी बना लेते हैं और उसका बैग और कुल्हाड़ी अपने पास रख लेते हैं। पर ये सब वो अदृश्य एलियन देख रहा था। तभी सबको कुछ अजीब सी आवाज़ सुनाई देती है। उनको रकून दिखाई देते हैं, वो उनका शिकार कर लेते हैं। अब जैसे ही एक सदस्य उसे उठाता है, तभी लेजर की तीन पॉइंट उसके शरीर पर चमकती हैं और तीन लोहे के तीर उन्हीं पॉइंट पर आके लगते हैं। वो तुरंत मर जाता है और बाकी के सभी लोग घबरा जाते हैं। फिर एलियन अपने तीर वापस उसके शरीर से निकालता है। तभी कबीले का एक सदस्य अपने अंदाजे से तीर चलाता है, जो एलियन के हाथ पे लगता है। फिर एलियन थोड़ा थोड़ा दिखाई देने लगता है। कबीले वाले उसको मारने की बहुत कोशिश करते हैं। इसी बीच नारू अपनी कुल्हाड़ी वापस ले लेती है और अपने आप को छुड़ाकर जंगल के बाहर भाग जाती है। तभी अचानक एक कबीले वाला उसको नीचे खींचकर लिटा लेता है और एलियन को मारने के लिए घात लगाता है। उधर एलियन सभी को मार देता है और वो भी खुले मैदान की तरफ़ आ जाता है। लेकिन एलियन अपनी थर्मल लेंस से उसको छुपा हुआ देख लेता है और अपनी लेजर से निशाना लगाकर उसको मारने ही वाला होता है। नारू उसे बचा लेती है। अब वो दोनों वहाँ से भागते हैं। एलियन पीछे वाले आदमी को मारकर नारू के पीछे जाता है। नारू जैसे ही दूसरे वाले जंगल में घुसती है, तभी उसका पैर ट्रैप में फंस जाता है और वहाँ कुछ फ्रांसीसी लोग आ जाते हैं। ये सारे ट्रैप्स उन्होंने ही लगाए थे। वो बोलते हैं, जैसे लड़की भाग कर आ रही थी, मानो जैसे इसके पीछे कोई हैवान पड़ा हो, और नारू को बेहोश करके अपने साथ ले जाते हैं। वो उसको पिंजरे में बंद कर लेते हैं। नारू जागती है तो देखती है वहाँ फ्रांसीसियों की पूरी फौज है। तभी नारू एक आदमी को भालू की खाल पहने देखती है और उस आदमी के मुँह में वही सिगार होती है जो उन भैंसों की लाशों के पास मिला था। वो समझ जाती है कि इसने ही सारी जंगली भैंसों को मारा है। वो आदमी उन फ्रांसीसियों का सरदार था। वो नारू को लकड़ी से मारता है। नारू उससे लकड़ी छीन लेती है और उल्टा उसी पर वार करती है, जिससे उस सरदार का हाथ कट जाता है। वो उसको बाहर निकालकर मारने को कहता है। तभी उसका एक साथी बोलता है, हम इसको चारे की तरह यूज़ करेंगे।
फिर उनका दूसरा आदमी नारू से पूछता है कि उसने क्या देखा, पर नारू उनको कुछ भी नहीं बताती। तभी उनका सरदार उसके भाई ताबे को दूसरे पिंजरे से निकालता है और चाकू से उसके पूरे सीने पर एक घाव कर देता है। नारू देखकर चौंक जाती है। फिर वो लोग नारू और उसके भाई को एक उजड़े जंगल में चारा बनाकर एक पेड़ से बाँध देते हैं और खुद घात लगाकर बैठ जाते हैं। ताबे नारू से पूछता है कि क्या ये लोग उसी को पकड़ना चाहते हैं जिसको तुम खुद खोज रही थी? नारू कहती है हाँ। तभी उन फ्रांसीसियों के घोड़े भागने लगते हैं। वो लोग पलट कर देखते हैं तो उनके सारे साथी जो उनके साथ आए थे वो मरे पड़े हैं। एलियन उनके पीछे से आ गया था। वो एलियन उन दो फ्रांसीसियों को भी मार देता है। फिर वो मैदान में आकर अपने आप को विजिबल कर लेता है। ताबे उसे देख लेता है और बोलता है, जल्दी यहाँ से निकलो, वो हमारे लिए आ रहा है। नारू कहती है, ये जब तक सामने वाले से खतरा महसूस नहीं करता, उसका शिकार नहीं करता, क्योंकि जब फ्रांसीसियों ने मुझे पकड़ा था, तब ये ठीक मेरे सामने था। मुझको ट्रैप में फंसा देख इसको मुझसे कोई खतरा नहीं लगा और ये वहाँ से चला गया था। फिर ताबे उसे बताता है कि वो उस रात शेर का शिकार इसलिए कर पाया क्योंकि तुमने उसको थका दिया था। तुम्हारा प्लान एकदम सही था। तभी नारू उससे कहती है कि मुझे नहीं पता कि इस चीज को मारा भी जा सकता है या नहीं। ताबे उससे कहता है, अगर इसका खून निकलता है तो इसको हम मार सकते हैं। तभी एलियन का पैर एक ट्रैप में फंस जाता है और सुरंगों से फ्रांसीसी निकलकर उसको गिरा देते हैं और जाल में फंसा लेते हैं। लेकिन एलियन उन सबको मार देता है और अपने ट्रैप को तोड़ देता है। फिर और फ्रांसीसी वहां आ जाते हैं। वो उस पर गोलियां चलाते हैं। एलियन अपनी ढाल खोलकर बच जाता है और फिर एक के बाद एक सबको मार देता है। फिर और फ्रांसीसी आकर उस पर गोलियां चलाने लगते हैं। वो इन सबसे बच जाता है। इधर नारू और ताबे खुद को छुड़ा लेते हैं। उधर फ्रांसीसी एलियन पर गोली चला रहे होते हैं। एलियन उनकी ज्यादा भीड़ देखकर वहां बॉम्ब रखकर पेड़ों पे छलांग मारता हुआ वहां से निकल जाता है। तभी नारू भी वहां से बाहर निकल आती है। अब उसके बम ब्लास्ट होने से वहां मौजूद सारे फ्रांसीसी मर जाते हैं। तब तक नारू भी वहां से बाहर आकर उन फ्रांसीसियों के कैंप में वापस आ जाती है। वहां वो सबको मारकर अपना थैला और कुल्हाड़ी लेती है और अपने कुत्ते को छुड़ाकर ताबे के पीछे भेजती है, क्योंकि ताबे घोड़े लेने चला गया था। उधर एलियन अपने घाव भर रहा होता है। नारू भी अपने घाव पर जड़ी बूटी लगाती है। तभी एक फ्रांसीसी जिसकी एक टांग कट गई थी उससे मदद मांगता है और कहता है कि मैं तुमको बंदूक चलाना सिखाऊंगा, तुम मुझको दवा लगा दो। अब वो उसको बंदूक कैसे चलाई जाती है बताता है। नारू उसके लेप लगाती है और एक दुर्लभ फूल की पंखुड़ी उसे खिलाती है, जिससे उसका शरीर ठंडा होने लगता है, जिसकी वजह से उसके शरीर से कम से कम खून निकले। तभी एलियन भी वहां आ जाता है। वो उस फ्रांसीसी के ठीक ऊपर खड़ा होता है, पर वो एलियन उसके शरीर के ठंडे होने की वजह से उसे देख नहीं पाता। इस बात को नारू भांप जाती है कि इसको ठंडा शरीर दिखाई नहीं देता। एलियन वहां से जाने लगता है। तभी उसके पैर से फ्रांसीसी का पैर दब जाता है। वो दर्द से चीख पड़ता है। एलियन उसे तुरंत मार देता है। तभी नारू का कुत्ता वहां भागता हुआ आता है। एलियन उस पर अपनी लेजर से निशाना लगाता है और वो तीर चलाने ही वाला होता है। तभी वहां ताबे आकर एलियन के चेहरे पर वार करता है, जिससे उसका हेलमेट उतरकर गिर जाता है और वो लेजर पेड़ को निशाना बना लेती है। एलियन तीर चलाता है, पर वो तीर कुत्ते को नहीं लगता, बल्कि उस पेड़ पर जाकर लगता है जहाँ लेजर से निशाना बनाया था। फिर वो दो तीर ताबे पर चलाता है, वो भी घूमकर पेड़ पर ही लगता है। नारू ये सब देख रही थी। वो समझ जाती है कि इसका तीर वहीं लगता है जहाँ एलियन का हेलमेट निशाना लगाता है। एलियन अपना हेलमेट वापस पहनता है। इतने में नारू बंदूक में गोली भरकर एलियन पर चलाती है, पर बंदूक चलती ही नहीं। तभी वो चिल्लाती है। एलियन नारू की तरफ़ देखता है। इतने में ताबे उस एलियन के सीने में भाला घुसा देता है। अब ताबे और एलियन की लड़ाई होती है। ताबे एलियन पे बहुत वार करता है। तभी एलियन अचानक से खुद को अदृश्य कर लेता है और पीछे से आकर ताबे को मार देता है और फिर नारू की तरफ़ बढ़ता है। ताबे अपनी सारी ताकत लगाकर एलियन के पैर में टूटी हुई खोपड़ी घुसा देता है। इतने में नारू वहाँ से भाग जाती है और एलियन ताबे को मार देता है। नारू नदी के किनारे अपने हाथ धोती हुई अपने भाई के मौत के गम से बहुत रोती है और नदी के किनारे पत्थर से लगकर सो जाती है। उसकी आँखें खुलती हैं तो वो अपने सामने अपने कुत्ते को पाती है। तभी उसको नदी के दूसरी तरफ़ फ्रांसीसियों का सरदार दिखाई देता है। नारू पहले तो उसको गोली मारने वाली होती है, पर वो उसके पास जाकर उसे बेहोश करके उसका पैर काट देती है। दूसरी तरफ़ नारू की माँ को ताबे की मौत का संदेश मिलता है तो मानो जैसे उसका दिल बिखर जाता है। इधर नारू उस सरदार से बोलती है, तूने मेरे भाई का खून बहाया था, अब तेरा खून बहेगा। इतने में वो सरदार बंदूक उठा लेता है। नारू उस दुर्लभ फूल की पंखुड़ी खा लेती है, जो शरीर की गर्मी को खत्म कर देती है। फिर नारू कहती है, मैं तुझको मार रही हूँ, पर अपने हाथों से नहीं। सरदार बंदूक चलाता है, पर गोली चलती ही नहीं। नारू सीटी बजाती है, तभी एलियन वहाँ आ जाता है। वो नारू को तो नहीं देख पाता, उसको सिर्फ़ सरदार दिखाई देता है और वो उसको मार देता है। नारू पीछे से एलियन के सर पर गोली मार देती है, उसका हेलमेट गिर जाता है। नारू उस हेलमेट को उठाकर जंगल में भाग जाती है और उस हेलमेट को एक जगह सेट कर देती है और वो फिर बिल्कुल वैसा ही जाल बिछाती है जैसे उसने और उसके भाई ने शेर को पकड़ने के लिए बिछाया था। वो पेड़ पर से उसके ऊपर छलांग लगा देती है और फिर अपनी कुल्हाड़ी से कई वार करती है। एलियन उसको झटक कर दूर फेंक देता है। अब दोनों की लड़ाई में एलियन खुद को बचाने के चक्कर में अपना ही हाथ काट लेता है। फिर एलियन गुस्से में उसको मारने लगता है और नारू को पत्थर के बीच में फंसाकर उसका गला काटने ही वाला होता है। तभी नारू उसका एक दांत तोड़कर उसके कंधे में घुसा देती है। फिर उसका कुत्ता कुल्हाड़ी लेकर आता है। नारू भागती हुई उससे कुल्हाड़ी लेकर एलियन के पैर पर मारती है और उसकी रस्सी को उसके गले में फंसाकर उस रस्सी को खींचकर उसे दलदल में डुबो देती है। लेकिन थोड़ी देर बाद वो बाहर निकलता है और नारू पर अपना तीर फायर करने ही वाला होता है, तभी उसके हेलमेट से निकलने वाली लेजर एलियन के सिर का ही निशाना बना लेती है, क्योंकि नारू ने उसको पहले से ही वहाँ सेट कर दिया था। एलियन तीर फायर कर देता है। अब वो तीर घूमकर उसी के सिर को चीर देता है और एलियन मर जाता है। नारू उसके मरने पर चिल्लाती है और उसका सर लेकर अपने कबीले आती है और सरदार के कदमों में उसका सर फेंक देती है और साथ ही उसे एक बंदूक देती है। ये वही बंदूक है जो प्रीडेटर के पार्ट टू में प्रीडेटर खुद माइक हैरिगन को देता है, यानी कि वो भविष्य वाला पार्ट था। इधर सरदार वो बंदूक अपनी पत्नी को देता है। नारू ने अपने महान शिकारी बनने की शर्त पूरी कर दी थी। उसने अपना खतमिया पूरा किया। नारू की माँ ये देखकर बड़ा गर्व महसूस करती है। फिर वही सरदार का योद्धा दंड सरदार को लाकर देती है। ये बहुत इमोशनल सीन है, क्योंकि वही उसको शिकारी बनने से रोकती थी। सरदार नारू को वो योद्धा दंड देता है। अब वो कबीले की महान योद्धा थी और सरदार भी। नारू अब कबीले वालों को उस जगह को छोड़कर किसी सुरक्षित जगह जाने को बोलती है, क्योंकि अब वहाँ और एलियन आकर कोहराम मचाने वाले थे और कहानी यहीं खत्म हो जाती है। आशा करता हूँ कि आप सभी को ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। और भी मूवी के एक्सप्लेनेशन सुनने के लिए आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।